रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने की भारत के मेक इन इंडिया योजना की प्रशंसा। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की तारीफ में रूस के राष्ट्रपति ने भारत की मेक इन इंडिया योजना की तारीफ करते हुए कहा कि हमारे दोस्त भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेक इन इंडिया योजना को शुरू किया था और यह काफी सफल भी रहा है। इस योजना का भारत की अर्थव्यवस्था पर काफी अच्छा और गहरा प्रभाव पड़ा है। एजेंसी फॉर स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव्स के एक कार्यक्रम के समय राष्ट्रपति पुतिन ने कहा कि भारत में जो अच्छे काम हो रहे हैं, उससे रूस को सीखने में कोई आपत्ति नहीं होगी। पुतिन ने कहा कि हमें अपने वस्तुओं को आधुनिकता का रूप देने के साथ साथ और भी ज्यादा सुविधाजनक और व्यवहारिक बनाने के बारे में सोचना चाहिए। इसलिए औद्योगिक और उत्पादक डिजाइन घरेलू व्यापार के लिए एक जरूरी संसाधन होना चाहिए। इस पर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा था कि रूस के साथ हमें अपने रिश्ते सिर्फ रक्षा तक सीमित नहीं रखने चाहिए। इस दौरान जयशंकर ने रूस के साथ आर्थिक संबंधों का भी जिक्र किया और कहा कि दोनों देशों के आर्थिक रिश्तों में भी काफी अच्छा सुधार हुआ है। भारत के भारत विदेशों से अब हथियार खरीदने से ज्यादा उसकी तकनीक को खरीदता है। इससे देश में हथियारों के साथ साथ अब लोगों को रोजगार भी मिलने लगा है। भारत ने अब रक्षा निर्यात में बड़ी उपलब्धि हासिल की है। सूत्रों के मुताबिक वित्त वर्ष बाईस दो हजार बाईस तेईस में रक्षा निर्यात सोलह हजार करोड़ रुपए के उच्चतम स्तर पर पहुंच चुका है, जो कि 2016-17 की तुलना में 10 गुना से ज्यादा बढ़ा है। इतना ही नहीं, भारत आज पिचासी से अधिक देशों में हथियार निर्यात कर रहा है।